दोस्तों हमारा काम क्या है, आपको जो कोई भी प्रॉब्लम आती है उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढ के लाना। तो कई बार Mutual fund होल्डिंग जब आप चेक करते थे तो सबका सवाल ये था कि सर Mutual fund ने पता नहीं कब खरीदा है, अभी हम उस स्टॉक को खरीदें तो क्या फायदा होगा, वो पहले ही भाग चुका होगा। तो यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं कि कैसे हम चेक कर सकते हैं कि अभी इमीडिएटली Mutual fund ने रिसेंटली क्या खरीदा है। Stocks bought by mutual fund Prudent लिखिए आगे, तो प्रूडेंट कारपोरेट का ये साइट, ये एक लिस्टेड कंपनी है दोस्तों। <clears throat> Mutual fund वॉच में यहाँ पे आपको दिखेगा, यहाँ देखिए डेट वाइज लिखा हुआ है कि कौन सी डेट को किस Mutual fund स्कीम ने कौन सा स्टॉक खरीदा है, buy Kiya, सेल किया, किस प्राइस पे, क्या वॉल्यूम, सब दिख रहा है आपको। जहाँ पे सेल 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 है उसको अवॉइड किया हमने। वीएसटी इंडस्ट्रीज बाय और सेल दोनों है, ध्यान नहीं देंगे। <clears throat> इनोवा कैप्टिव बाय बाय कोई नया लिस्टिंग है। फिर जायडस वेलनेस दिख रहा है हमको, इंडिया बुल हाउसिंग दिखना है, दिख रहा है, एएमआई ऑर्गेनिक्स दिख रहा है, वीगार्ड दिख रहा है, बाय। जहां पे सिर्फ बाय दिखे और सेल नहीं दिखे उस पर ध्यान देना है दोस्तों। तो यहाँ पे फिर हमने क्या किया, जैसे यहाँ कोई नाम सामने आया तो हमने A M, A M I Organics देखा और ये पता करने की कोशिश की कि किस खरीद, किस उस पे उसको खरीदा गया। तो एएमआई ऑर्गेनिक्स को buy Kiya गया 1030 के लेवल पे। तो हम यहाँ पे जाके चेक करते हैं, एएमआई ग्यारह सौ चवालीस रुपए पे चल रहा है। फिर हम यहाँ पे चेक करते हैं कि इसमें क्या बता रहा है ट्रेंड लाइन में, उसके फंडामेंटल चेक करने आ गए हैं हम लोग। फंडामेंटल में हमको क्या पता लग रहा है, <clears throat> फंडामेंटल में हमको दिख रहा है कि बहुत ज़्यादा प्रॉमिसिंग फंडामेंटल तो नहीं दिख रहे हैं उसके। एक्सपेंसिव परफॉर्मर है, सेवन टू नाइन जीरो है, नाइन वीकनेसेस दिख रही है। फिर नीचे आए हम, यहाँ पे आके हमको देखने को मिलता है कि 61 से 45 करोड़ का प्रॉफिट रह गया है, 16.8 से 12.3 की ईपीएस रह गई है। चलिए एक ये चीज़ हो गई। दूसरा फिर हम जायडस वेलनेस को खोलते हैं, यहाँ पे इसकी डिटेल देखने की कोशिश करते हैं। स्ट्रांग परफॉर्मर है दोस्तों, गेटिंग एक्सपेंसिव, और यहाँ पे आपको जब 6480 दिख रहा है वीकनेसेस तो इसकी भी है, लेकिन ये स्ट्रॉन्ग परफॉर्मर है। ऑल करके यहाँ पे ईपीएस देखने की कोशिश की, ईपीएस ठीक है। नीचे गए, यहाँ पे हमको देखने को मिला माइनस वन एटी टू करोड़ से fifty nine plus fifty nine crore के प्रॉफिट तक, और यहाँ टू से लेके नाइन पॉइंट फोर तक की ईपीएस हो गई, ईपीएस में ग्रोथ आ गई है। नीचे जाके बाकी सारे फंडामेंटल पैरामीटर्स पढ़ते हैं हम। यहाँ पे दिखता है कि एफआईआई की होल्डिंग है, Mutual fund की होल्डिंग थोड़ी बड़ी ही है, तो इन दोनों में से आप जायडस वेलनेस को प्रेफर करते हैं क्योंकि वो एक ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्टॉक की तरह नजर आ रहा है। और बाकी आप क्या कर सकते हैं, आपको यहाँ पे देखना होगा कि कौन-कौन से ऐसे स्टॉक्स थे जो इसके पहले खरीदे गए, है ना। तो हम यहाँ से ड्रॉप डाउन करके देखते जाते हैं कौन-कौन से स्टॉक खरीदे गए थे और उसमें आगे हुआ क्या। तो यहाँ पे एम्बेसी ऑफिस पार्क से बाय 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 करके इतना लिखा हुआ था, तो एम्बेसी में क्या हुआ चेक करने की जरूरत है। हम यहाँ पे जाके सिर्फ सिंपल सी यहाँ पे लिख सकते हैं कि एम्बेसी के फंडामेंटल हम देख लें। अगर फंडामेंटल को सपोर्ट करती हो चीज़ें, क्योंकि हमने आपको एक बहुत अच्छी चीज़ दे दी है जिससे आप बहुत आसानी से सारे कंफ्यूजन से दूर हो जाते। एम्बेसी, एम्बेसी ऑफिस पार्क्स, जैसे आप तीन लेटर्स लिखते हैं दोस्तों वो स्टॉक आपके सामने आ जाता है। अवेट टर्न अराउंड, यहाँ मैं बता रखा है कि ये टर्न अराउंड के लिए अवेट कर रहा है, फोर फाइव थ्री जीरो है, ठीक ठाक है। बत्तीस हजार करोड़ की कंपनी, छोटी कंपनी नहीं है, बहुत अच्छा मार्केट कैपिटल है। ऑल करके हमने ईपीएस को चेक किया, क्या ईपीएस बढ़ रही है, तो टर्न अराउंड के चांसेस है। टर्न अराउंड वाली चीज़ों का ऐसा है कि अगर बाजार में ताकत आई और ये चले तो एकदम भाग सकते हैं। ग्यारह लोग स्ट्रॉन्ग बाय बता रहे हैं। टर्न अराउंड में थोड़ा धोखा भी हो सकता है, इसलिए हमेशा टर्न अराउंड वाले स्टॉक को दो टुकड़ों में खरीदना। 447 करोड़ से 1239 करोड़ तक प्रॉफिट बढ़ा है, लेकिन दोस्तों 5.9 से ईपीएस 4.3 है, तो इसको धीरे धीरे इकट्ठा करें तो टर्न अराउंड वाले शेयर दो से तीन सालों में डबल हो सकते हैं, इसका चांस बनता है। नीचे जाके हम बाकी ये चेक कर सकते हैं, सेवेंटी परसेंट लोग बाइंग के लिए बात कर रहे हैं। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा? संडे को एक फ्री वेबिनार है, ऑलराउंडर ट्रेडर वाली बात कि आप स्टॉक मार्केट में, फ्यूचर एंड ऑप्शन में, कमोडिटी में, क्रिप्टो करेंसी में कैसे ट्रेड करें और ट्रेडिंग सक्सेसफुल हो, ट्वेंटी फोर सेवन ट्रेड करें फिर भी सक्सेसफुल ट्रेडिंग करें, ये हम आपको सिखाने वाले हैं। और ऑल इन वन थर्टी टू कोर्स, उसका लिंक दे रखा है, आप जाके चेक करो कौन कौन से कोर्सेज शामिल है, क्योंकि उस दिन अगर आपको कोई बहुत बड़ा डिस्काउंट मिला और आपको दो हज़ार चौबीस का सबसे बड़ा फैसला करने का टाइम आया कि ट्रेडिंग के बारे में जो कुछ भी जहां भी सीखना है आपको वो पूरा पूरा सीखने को मिलेगा, लेकिन तब तक आपके फैसले की तैयारी होनी चाहिए, क्योंकि कभी-कभी हम मौके में चूक जाते हैं। स्टॉक मार्केट और कमोडिटी क्रिप्टो करेंसी तो हमको सिखाती है कि जहां आप लेट हुए डिसीजन में वहां प्रॉफिट कम हो जाता है या लॉस में बदल जाता है। तो दोस्तों पहले से जान के रखिए। मिलते हैं संडे के वेबिनार में। Thank you, bye.